हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome to the channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आज मैं आपके साथ अपना Teej makeup look share करने वाली हूँ। तो ये जो मेकअप लुक है, कुछ vlog kind of a makeup look होगा, मतलब ये प्रॉपर मेकअप लुक नहीं है। थोड़ा सा मैं आपको आगे पीछे का भी कुछ क्लिप जो है वो दिखाऊंगी कि मैंने मेहंदी कैसे लगाया था, ये सब चीज़ें मैं दिखाऊंगी। तो ये मेकअप मैंने खुद से ही किया है और ये साड़ी और ब्लाउज़ मैंने पहले ही शेयर किया है आपके साथ। अगर आपने नहीं देखा है ये वीडियो तो आप जाके वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा मेकअप कुछ इस तरह का दिखता है और अगर आपको मेकअप बिल्कुल नहीं आता है तो आप भी मेकअप कर सकते हैं, क्योंकि मैंने भी खुद से ही सीखा है। तो यहाँ पे मेहंदी जो है मेरी लग गई है। मैंने रात में मेहंदी लगाया था बैठ के। ये रात के दो बज चुके हैं। उसके बाद मेरी मेहंदी जो है एक हाथ में कुछ इस तरह से लगी, क्योंकि मैंने मेहंदी सीखी नहीं है, मैं खुद से लगाती हूँ तो मुझे थोड़ा सा टाइम लगता है लगाने में। तो रात के दो बज गए थे, एक ही हाथ में लगाया मैंने, दूसरे हाथ में मैंने नहीं लगाया। दूसरे हाथ पे मेरी बेटी ने मुझे लगा दिया जैसा उसे आया, काफ़ी छोटी है वो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वो पिंक कलर की थोड़ी सी मेहंदी उसने लगा दिया है। तो इस तरह से कुछ दिखता है मेरा मेहंदी रचने के बाद कुछ इस तरह से दिख रहा था। बाद में ये और ज़्यादा डार्क हो चुका था। ये तो मैंने सुबह लगाया था इसलिए ये कलर जो है इतना लाइट है, बाद में ये और डार्क हो चुका था। तो यहाँ पे मैं पहले अपने नेल पेंट जो है इसे छुड़ा लूँगी, क्योंकि ये आधा छुटा हुआ था आधा लगा हुआ था। इसे छुड़ा लूँगी, छुड़ा के नेल पेंट लगा लेंगे, क्योंकि हमारे में जो तीज होता है, तीज में अच्छे से सज संवर के हम पूजा करते हैं। तो इसमें नेल पेंट जो है वो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो नेल पेंट आपको ज़रूर लगाना चाहिए, ऐसा हमारे यहाँ सब कहते हैं। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर की एक नेल पेंट लिया हुआ था, तो ये भी मैंने शेयर किया है आपको तीज शॉपिंग हॉल में। तो यही मैंने लगा लिया है। अब इसके ऊपर मुझे ग्लिटर लगाने का मन था, जो मैं पहले लेके आई थी। पहले मैंने हरितालिका तीज जो है एक और शेयर किया था वीडियो सावन वाले में, तो उसमें जो मैंने ग्लिटर लिया था वो ग्लिटर मैंने ऊपर से लगा दिया। इससे क्या होता है, नेल पेंट मेरा जो है ये लॉन्ग लास्टिंग हो जाता है। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, जब भी आप मेकअप करें, खुद से भी मेकअप करें, तो सबसे पहले आप स्किन केयर बहुत अच्छे से करेंगे। अगर आप स्किन केयर अच्छे से करते हैं तो आपका जो मेकअप है ना वो बहुत अच्छा होता है, बहुत अच्छे से ग्लाइड करता है, आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाती है, जैसे मेकअप जो है वो बहुत अच्छे से होता है और मेकअप देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। ऐसे आपने देखा होगा जिनकी स्किन जो है बहुत रफ़ होती है, बहुत ड्राई होती है, उन पे अगर वो मेकअप लगाते हैं तो जो स्किन है वो उस पर जो है मेकअप ऊपर से दिखता है। लेकिन अगर आप अच्छे से मॉइस्चराइज़ करेंगे, टोनर लगाएंगे, तो जो मेकअप है वो दिखेगा नहीं, जो आपका बेस है वो बिल्कुल दिखता नहीं लगता है आपकी स्किन में। तो यहाँ पे मैंने टोनर लगा लिया, मॉइस्चराइज़र लगा लिया, जो भी आपको सूट करता है आप वो टोनर लेंगे, वो मॉइस्चराइज़र लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक टिंटेड प्राइमर लिया था। अच्छा, यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि आपको प्राइमर लेना ही है, अगर आपके पास प्राइमर है तो ठीक है, नहीं है तो आप एलोवेरा जेल का यूज़ कर सकते हैं या फिर लैक्टोकेलामाइन बहुत सारे लोग लगाते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों भी काफ़ी अच्छा वर्क करता है। तो मैं कभी-कभी एलोवेरा जेल भी लगा लेती हूँ, बट ये जो है ये थोड़ा सा टिंटेड प्राइमर है, यानी कि थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा शीन है, हल्का सा ग्लिटर जैसा है। ग्लिटर तो नहीं बोलूँगी ये, थोड़ा सा ये शीन आपके चेहरे पे हल्का सा ग्लो आ जाता है, उस तरह का है। और ये स्विस ब्यूटी का है। और उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ फाउंडेशन। फाउंडेशन मैंने लाइट कवरेज फाउंडेशन, हल्का कवरेज वाला फाउंडेशन लिया है। ये वेट एंड वाइल्ड का फाउंडेशन है। जो भी मेकअप प्रोडक्ट होंगे वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, तो आप जाके देख सकते हैं। तो वेट एंड वाइल्ड का मैंने यहाँ पे लिया है फाउंडेशन, क्योंकि मैंने अंदर जो ये लगाया हुआ है, प्राइमर लगाया हुआ है, इसमें हल्का सा शीन है, शाइन है। तो अगर मैं फुल कवरेज लगा लूँगी तो वो दिखता नहीं है, शाइन पता नहीं चलता है। तो इससे जो है ये हल्का फुल्का कवरेज मिल जाएगा और वो जो शाइन है वो शाइन भी दिखेगा उस पर। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे वेट एंड वाइल्ड का फाउंडेशन लिया है और हल्का फुल्का कवरेज वाला फाउंडेशन मुझे अच्छा लगता है। जैसे हाई कवरेज वाला फाउंडेशन भी मुझे पसंद है, ऐसा नहीं है कि नहीं पसंद है, बट वो पार्टी वार्टी में अच्छा लगता है मुझे। घर पे ऐसे लाइट कवरेज वाले फाउंडेशन अच्छे लगते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने, यहाँ पे मेकअप स्पंज का यूज़ किया था। आप देख सकते हैं हम जो हमारा फाउंडेशन है उसके अंदर से आपको एक अच्छी सी शाइन दिख रही है, वो प्राइमर की वजह से है जो मेकअप बेस हमने अप्लाई किया हुआ था। इसके बाद मैं अपने ब्रॉ को थोड़ा सा फिल कर ले रही हूँ, हल्का सा मैं इसे शेप दे रही हूँ, क्योंकि मैंने ब्रॉ जो है वो घर पे ही बनाया हुआ तो बहुत अच्छा शेप नहीं है और थोड़े बहुत जो मेरे आईब्रोज़ हैं वो थोड़े से बढ़ चुके हैं, तो मैं हल्का हल्का इसे कर रही हूँ। तो अब ये जो है इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप मैं कर रही हूँ ये ऑप्शनल है, क्योंकि जो ब्राउज़ है मेरे हल्के हल्के बढ़ गए हैं, तो यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा कंसीलर लेके इसे एक अच्छा सा शेप देने की कोशिश कर रही हूँ। इससे क्या होता है कि आपके ब्राउज़ के जो शेप होते हैं ना वो काफ़ी अच्छे, काफ़ी शार्प और अच्छे आते हैं। अगर आपने भी आईब्रोज़ नहीं बनाया हुआ है और आईब्रोज़ आपके मतलब अच्छे शेप में नहीं है तो आप ये ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे जो आईब्रोज़ है वो बहुत अच्छे से प्रोमिनेंट, बहुत अच्छे से दिखेंगे, ऐसा लगेगा हमने आईब्रोज़ बनवाया है। तो मैंने भी आईब्रोज़ नहीं बनवाया है। मैं लास्ट जनवरी में गई थी पार्लर, उसके बाद मैं पार्लर नहीं गई हूँ। जो भी है मैं खुद से करती हूँ घर पे, जो भी स्किन केयर है, हेयर केयर है, जो भी है। मेरा एक और चैनल है जो कि इस तरह से नेचुरल ब्यूटी से रिलेटेड है, वहाँ पे मैं आपको होम रेमेडीज़ शेयर करती हूँ। तो वही सब होम रेमेडीज़ मैं अपने ऊपर भी अप्लाई करती हूँ, जिससे कि स्किन और बाल जो है थोड़े अच्छे हो जाते हैं। अगर आप चाहें उसे देखना तो आप जाके चेक कर सकते हैं। चैनल का नाम है बी नेचुरल बी ब्यूटीफुल। उसका लिंक अगर हो सकेगा तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। अच्छा, यहाँ पे मैं थोड़ा सा अपने फेस को सेट कर ले रही हूँ। यहाँ पे मैंने मेबलिन का फिट मी जो पाउडर होता है, कॉम्पैक्ट पाउडर होता है, वो मैंने लिया हुआ है। इसके बाद मैं अपने आई मेकअप को कर रही हूँ। अच्छा, मेकअप को सेट करना बहुत ज़रूरी था क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है, पसीना होता है, तो फिर मेकअप जो है वो ख़राब होने लगता है, तो हल्का सा आप सेट कर लीजिएगा। तो मोस्टली मैं जो ज़्यादा स्ट्रेस डालती हूँ अपने टी जोन एरिया पे, क्योंकि टी जोन पे मेरे बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्वेट होता है।
अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा लगा रही हूँ आई शेडो। तो यहाँ पे मैंने ब्यूटी ग्लेस जो आई शेडो पैलेट है उसमें से थोड़ा सा ऑरेंज कलर लिया है और उससे मैं हल्का सा अपने क्रीज लाइन को डिफाइन कर रही हूँ, ट्रांजिशन कलर लगा रही हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी का लिक्विड वाला जो ग्लिटर लिक्विड वाला जो आई शेडो होता है वो लिया है। इसमें मेरा शेड है शैम्पियन गोल्ड है, मेरा जो शेड है उसे हल्का से मैं अपने हाथों से प्रेस कर दे रही हूँ। इस आ, मतलब लिक्विड जो आई शेडो इसे लगाइएगा और हल्के हल्के अपने हाथों से इसे प्रेस कर दीजिएगा। उसके बाद ये सेम आई शेडो पैलेट से मैं थोड़ा सा जो चंक पार्टिकल्स होते हैं ना ग्लिटर के बड़े वाले, वो लेके हल्का हल्का मैं यहाँ पे प्रेस कर दे रही हूँ। क्योंकि मेरी आँखें छोटी है तो मैं बहुत ज़्यादा मेकअप नहीं करती हूँ आँखों पे, क्योंकि वो फिर दिखता नहीं है, तो हल्का हल्का मैं इस तरह से लगा रही हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा ऑलमोस्ट जो है ऊपर वाला आई मेकअप वो ख़त्म हो चुका है। नीचे में हल्का सा फिर से ऑरेंज कलर जो मैंने ऊपर लगाया था वो नीचे भी लगा रही हूँ। उसके बाद बीच में थोड़ा सा मैं ग्लिटर लगाऊँगी जो मैंने ऊपर लगाया हुआ था, और थोड़ा सा वो लिक्विड शेडो वो भी लगाऊँगी। सब चीज़ थोड़ा थोड़ा नीचे लगाऊँगी और इनर कॉर्नर पे मैं येलो कलर लगा रही हूँ ताकि जो आँखें हैं वो खुली खुली दिखे। तो इतना कुछ मैंने आँखों पे किया है। अब मैं यहाँ पे लाइनर लेके हल्का सा लगा रही हूँ, बहुत मोटा नहीं लगाऊँगी, पतला सा लगाऊँगी लाइनर। लाइनर लगाने से जो आँखें हैं वो मतलब डिफाइन दिखती है, इसलिए मैं लाइनर लगाती हूँ, हल्का पतला सा ही, लेकिन मैं लगाती हूँ, मुझे अच्छा लगता है। या फिर आप काजल से भी हल्का सा स्मोक आउट कर सकते हैं, आपकी आँखें बड़ी बड़ी है तो काजल से भी आप कर सकते हैं, या फिर आप मोटी लाइनर भी लगा सकते हैं अगर आपकी आँखें बड़ी है। मेरी आँखें छोटी है तो इस पर कुछ दिखता नहीं है। इसके बाद मैंने सेम आई शेडो पैलेट से ही ब्लशर लेके लगा लिया है, हल्का हल्का ब्लशर लगा लिया है ताकि थोड़ा सा फ्रेश फ्रेश सा लुक आए। आजकल तो ब्लशर बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, पहले मैं ब्लशर नहीं लगाती थी बट अब जब मैंने लगाना शुरू किया तो अच्छा लगता है, इसलिए मैं थोड़ा सा लगा रही हूँ, बहुत हल्का सा। नॉर्मली ये दिख भी नहीं रहा था, थोड़ी देर बाद ब्लशर जो है वो बहुत जल्दी हट जाता है, तो बहुत हल्का ही सा लगाया था मैंने। इसके बाद यहाँ पे मैं लगा रही हूँ हाईलाइटर, तो हल्का हल्का अपने फेस को हाईलाइट कर लेंगे। तो थोड़ा सा हाइलाइटर लगाना बनता है क्योंकि फेस्टिवल में हाइलाइटर नहीं लगाएं तो कैसे होगा, इसीलिए हल्का सा हाइलाइटर भी लगा रही हूँ। अगर आपके पास हाइलाइटर नहीं है तो आप अपने आई शेडो में देखिएगा, उसमें लाइट कलर जो मिले आपको, थोड़ा सा गोल्ड और सिल्वर के बीच वाला जो कलर होता है वो वाला मिल जाए तो अच्छा है। सिल्वर कलर जो है काफ़ी ज़्यादा वाइट दिखता है, आप उसे लेके हल्के हल्के हाथ से उसे टैप कर दीजिएगा स्किन पे, तो आपका हाइलाइटर का काम हो जाता है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं आपको अलग से हाइलाइटर लेना है, एक ही आई शेडो पैलेट से आपका सारा काम हो जाता है, ब्लशर का, हाइलाइटर का, सब कुछ का। तो यहाँ पे मैंने ये लगा लिया है। अब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अपने ब्राउ बोन को भी हाईलाइट कर लिया है। उसके बाद जो काजल मैंने लिया था उससे हल्का सा मैंने काजल लगा लिया है अपने लोअर वाटर लाइन पे, और थोड़ा सा मैं अपने अपर वाटर लाइन को भी टाइट लाइन कर लूँगी क्योंकि जो वाइट वाइट सी स्किन दिखती है वो थोड़ी अच्छी लगती है, इसलिए मैं अच्छे से काजल लगा लूँगी। आप चाहें तो काजल मोटा भी लगा सकते हैं, मैंने हल्का सा ही लगाया था, उसे हल्का सा स्मज कर लिया था। यहाँ पे थोड़ा सा मैं स्मज कर ले रही हूँ, तो इस तरह से मैंने काजल भी लगा लिया था।
आप चाहें तो काजल भी लगा सकते हैं या फिर कलर वाले जो काजल आते हैं आप वो भी लगा सकते हैं, वो भी अच्छा लगता है। मेरे पास कलर वाला भी था, लेकिन मैं यहाँ पे बहुत कलर नहीं लगाना चाहती थी क्योंकि जो मेरा लिपस्टिक था वो काफ़ी ज़्यादा लाउड कलर था, इसलिए मैं बाकी चीज़ों को सिंपल और सटल रखना चाहती थी। अब यहाँ पे मैंने हल्के से ब्रश से सब कुछ जो भी फॉल आउट हुआ था उसे हटा दिया मैंने। उसके बाद यहाँ पे मैं मस्कारा लगा रही हूँ। मस्कारा से आपकी आँखें जो है काफ़ी खुली खुली लगती है। मेरी आँखें वैसे भी छोटी है तो मुझे तो मस्कारा लगाना मस्ट है। बीच में मैं काजल नहीं लगाती थी, काजल लगाने से आँखें और छोटी लगती थी मुझे, इसीलिए। बट मैं लेके आई थी नया काजल तो अब मुझे लगाने का मन था, इसलिए मैंने यहाँ पे काजल लगा लिया। आप बताना आपको कैसा लग रहा है। दूसरा यहाँ पे मैंने थोड़ा सा जो मस्कारा मैं लगाती हूँ उससे मैं अपने आईब्रोज़ को जो मस्कारा जब आपके ब्रश में ख़त्म हो जाता है, आप लगा लेते हो अपने आई लैशेज़ पे, फिर जो रहता है उससे आप अपने आईब्रोज़ को सेट कर देंगे तो आपके आईब्रोज़ के जो बाल है वो अच्छे से सेट हो जाते हैं। ये एक टिप है या ट्रिक है, आप जो भी कहना चाहें वो मेरी तरफ से है, उसे यूज़ करके देखिएगा। उसमें मस्कारा नहीं होना चाहिए, अच्छे से आप मस्कारा पहले लगा लीजिएगा, उसके बाद जो बचेगा उससे लगाना है, आपको एक्सेस मस्कारा नहीं लेना है। अब यहाँ पे मैं अपने ऊपर वाटर लाइन को टाइट लाइन कर रही हूँ ताकि जो वाइट वाइट सी स्किन दिखती है वो ना दिखे। अब यहाँ पे मेरा जो आई मेकअप है वो कंप्लीट होता है। अब मैं जाके साड़ी पहन लूँगी, उसके बाद चूड़ी साड़ी वो जो भी पहन लूँगी, उसके बाद लिपस्टिक अप्लाई करूँगी। तो यहाँ पे मैंने लिपस्टिक जो है जो मैं लेके आई थी लिप ग्लॉस, वही अप्लाई करने वाली हूँ। तो ये काफ़ी डार्क कलर है, इसके बाद मैं शेयर करूँगी। आप यहाँ पे मैं दिखाऊँगी मैंने चूड़ी कौन सी पहनी है। तो ये मैंने लिपस्टिक अप्लाई कर लिया है। तो ये जो मेरा चूड़ी है आप देख सकते हैं, चूड़ी का सेट मैंने जो लिया था वही है, एक और मैंने लगा के इसे इस तरह से सेट लगा के मैंने इस तरह से पहना है। और ये मेरी मेहंदी जो आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डार्क हो चुकी है। तो ये इस तरह से मैंने चूड़ी पहना था। अब इसके बाद मैं आपको अपना पूरा आउटफिट भी दिखाऊंगी और अपना मेकअप भी दिखाऊंगी कैसा दिखता है लाइट में अच्छे से। तो यहाँ पे प्रॉपर लाइट है, आप देख सकते हैं मेकअप जो है काफ़ी अच्छे से टर्न आउट हुआ है, बिल्कुल भी ओवर अभी नहीं लग रहा है क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा मेकअप में नहीं कुछ यूज़ किया है, बहुत ज़्यादा हल्का हल्का ही सब कुछ लगाया था। और अच्छे से ब्लेंड करना है, अच्छे से स्किन केयर करना है। अगर आप अच्छे से ब्लेंड करते हैं, अच्छे से स्किन केयर करते हैं तो आपका मेकअप बहुत अच्छा होता है। और ये है मेरी साड़ी और ये है ब्लाउज़, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से मैंने Teej पे अपना मेकअप किया था। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।